हेलो दोस्तों टेस्ट ब्यार का चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम लोग ब्रेट पिज्जा सेंट्वीच के रेसीपी बनाएंगे यह इंस्टेंट पिज्जा इसको बोल सकते हैं जो आसानी से बन भी जाता है सभी को बहुत पसंद भी आता है तो दोस्तों आप यह बनाने में जितना आसान है खाने में इतना ही टेस्टी है तो चलिए बनाते हैं दोस्तों इसको मैंने कैसे बनाया है और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भोलिएगा और लाइक शेयर करना भी ना भोलिएगा दोस्तों तो चलिए बनाते हैं तो स करने के बाद अब हम लोग सबसे पहले एक तावा लेंगे जिसपे हम लोग इसको रोस्ट करेंगे तो उसपे थोरा सा हम लोग बटर को एसे सस्प्रेट कर देंगे इस प्रेट करने के बाद इस पे हम लोगोने ब्रेट को जो कटकरके रख़ा है उसको एक लेयर में सबसे पहले अच्छे से ऐसे फैलादेंगे चार ब्रेट को और उसके उपर पिजा सोस डालेंगे पिज्ञास उसकाच्छे से फेला देना है सबी ब्रेट के उपर अब उसके उपर दोस्तो हम लोग स्लाइशेष चीज लेंगे और उसको ब्रेट के उपर ऐसे रख देना है और चीज के उपर थोड़ा सा ओरिगेनो और थोड़ा सा चिली फ्लैक्स इसको स्प्रिंगल कर देंगे और फिर से उसके उपर हम लोग यह जो बचा हुआ ब्रेट है चार ब्रेट उसको उसके उपर रख देना है और फिर से पिज्जा सॉस को स्प्रेट कर देना है अब दोस्तों इसके उपर हम लोग चीज को ग्रेट करके डालेंगे आप इसके बदले मोजरेला चीज भी डाल सकते हैं तो अच्छे से चीज को एस्पिरेट करने के बाद आप अपने पसंद का नुसार कम ज्यादा कर सकते हैं चीज को तो इसके उपर अब हम लोग गट के आवा थोड़ा साँ प्याज टमाटर और सिमला मिर्च इसको ऐसे पेटल्स में पेटल्स निकालके प्याज का और टमाटर को ऐसे बीच का पारट से निकालके साइड बुला पारड़े से कट करके सबको एक जैसा कट करना है और इसके उपर अच्छे से ऐसे फैला देना है तो अपना 24 कनुसार आप इस पर वेजेटेबल डाल सकते हैं पनीर भी डाल सकते हैं और बेवी कॉर्न ये सब डाल सकते हैं फिर से उसके उपर हम लोग चीजे डाल देंगे और फिर से चीली फ्लैक्स और औरिगेनो इसको स्प्रिंकल कर देंगे थोरा सा नमक हलका सा नमक स्प्रिंकल करना है तो सब करने के बाद दोस्तों अब हम लोग फ्लेम पे दावा को रख देंगे और इसको पांच मिनट के लिए लोग फ्लेम पे कूक करना है पांस मिनट में यह बन के रेडी हो जाएगा देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा यह बन के रेडी हुआ है उपर से कितना अच्छा यह चीज मेल्ट हो गया है तो दोस्तों आप इसको कभी घर में छोटी मोटी पाटी हो तो उसमें बना सकते हैं फिर बच्चे कभी पीजा खाने का डिमांड करें तो आप यह अच्छा ओप्शन है बनाने का बना के दे सकते हैं तो बनाएगा जरूर दोस्तों और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलिएगा दोस्तों फिर मिलते हैं आगले रेसीपी के साथ थेंक यू लाइक शेयर करना भी ना भूलिएगा दोस्तों